बुद्धि विहार में चल रही श्वीमत भागवत कथा ग्यान यग के पांचवे दिवस कथा सुनाते हुए स्वामी विजय सवरूप जी ने कहा कि पवित्र मन को ही स्विकार करते हैं भगवान माखन चोरी प्रसंग की कथा सुनाते हुए कहा कि भगवान गोपियों का माखन चीन कर चुरा कर खाते थे हम मंत्रों के द्वारा भोग लगाते हैं फिर भी हमें भगवान प्राप्त नहीं होते इसका मतलब ये है कि जिसका मन पवित्र है जो पूर्ण रूप से भगती में डूबा है उसे गोपी कहते हैं एवं जब हम इस इस्तिती में आ जाएंगे तो भगवान हमको भी स्विकार कर लेंगे गिराज गोवर्धन की क्रथा सुनाते हुए बताया कि भगवान ने पहाड की पूजा कर प्रकती का सम्मान किया और रक्षा करने का संदेश दिया प्रकती संतुलित रहेगी तो हमारा जीवन भी संतुलित रहेगा यमुना और पेडों पर लीला करना भी गुप्त संदेश था हमें नदियों पेडों आदी पूरी प्रकती पर्यावरण का सम्मान और रक्षा करनी है श्री कृष्ण का अनुसरन करते हुए हमको भी प्रकती का स्रक्षन समवर्धन करना है तभी हमारा ये जीवन जीवित रहेगा श्रष्टी जीवित रहेगी अने ता हम सबका भविश्य खत्रे में आ जाएगा कथा शुरताओं में विरेंद्र यादव, मुकेश यादव, संत कुमार यादव, अमन यादव, सुर्यकान्त यादव, संचित यादव, विजैपाल सिंग, अरविंदराथार, सविंधर सिंग, अभिशेक यादव आदि उपस्तित रहे कि मुरादवाद बालो आज गले के लोग काय में लोटते हैं बोलो काय में लोटते हैं सराफी के लोटते हैं हां अव सराफी के लोटता है और भगवान तो मांखन में लोटते हैं दूस दहीं में भगवान लोटते हैं हां भगवान दूस दहीं में लोटते हैं हां भगवान सुक्तियव जी असना परके दर्म समझाता जा परक्षी जी को कदा सनाते केते हैं राजन जो सोदा महिया जबाई को देखा के पूर्या अंगी माखन उन्हें कुरुद्ध हो गए और घंदा उठाया कनिया किताई करने किलिए कौन पगड़ सकता है भगवान को क्रोध से कोई नहीं पगड़ सकता है भगवान को तो प्रेम से ही आख पा सकते हैं प्रेम से जिन्हों नहीं पाया भगवान को उन्होंने प्रेम से ही पाया क्रोध से अभिमान से बल पर्योग करके कोई भगवान को प्राप्त नहीं कर सकता है एसो रास रच्चो ब्रंदाव यह को इसे अच्चो ब्रंदाव यहाँ! राजीत कर दिदे के पुर्दिना